Hello students, सबसे पहले कोई भी फैमिलीज़ करने से पहले हमें जो Flower के पार्ट्स हैं वो अच्छे से पता होने चाहिए, ठीक है। तो जो Flower है उसके जो पार्ट्स हैं वो हम Essential और Non Essential जो पार्ट्स हैं उनमें Flower को डिवाइड करते हैं। उसके दो पार्ट्स होते हैं। तो जो Non Essential parts हैं उनमें मेनली जो कौन से आते हैं, जैसे ये पीछे से मेरे पास रोज़ है, इसको आप अच्छी तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये रोज़ Flower है। तो रोज़ Flower को अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें जो पीछे से अगर हम देखें तो we have sepals. पीछे जो हैं इनको हम जो इंडिविजुअल है that is called as a sepal, और अगर हम इकट्ठे इनको कहें तो हम इनको केलिक्स कहेंगे, ठीक है। तो ये सेपल्स हैं, ये Non Essential part है। ये पेटल्स हैं, सिंगल सिंगल को हम पेटल कहेंगे, ऑल ओवर को करोला कहेंगे। बहुत सारे पेटल्स हैं तो इसको हम करोला कहेंगे। अगर हम सिंगल सिंगल की बात करें तो ये क्या कहलाता है, पेटल। तो ये Non Essential parts में आ जाते हैं सेपल्स और पेटल्स। अगर हम Essential parts की बात करें तो Essential parts में हमारे पास इसके अंदर के जो रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं वो आते हैं, जिसमें ये है हमारे पास बहुत सारे स्टेमन्स हैं, ये आपको नज़र आ रहे हैं रोज़ Flower में बहुत सारे ये आपको नज़र आ रहे हैं, these are the stamens, ये सारे के सारे स्टेमन्स हैं। इसी तरह से एक और मेरे पास Flower है, this one. सो अगर आप इसको नहीं जानते तो we called as a petunia. ये पिटूनिया Flower है, विंटर्स में खिलता है। इसमें भी Non Essential parts हम बहुत सारे देख सकते हैं। These are sepals, single is called as sepals, और अगर हम इकट्ठे कहें तो we called as calyx. इसी तरह पेटल्स, तो जो पेटल्स हैं वो हमें नज़र आ रहे हैं and overall we called as a corolla. इन दोनों में आप जो हैं इजीली डिफरेंस देख सकते हो, डिफरेंस स्टडी कर सकते हो। जो क्या डिफरेंस हम देख सकते हैं इसमें, जो इसके पेटल्स हैं वो एक एक अगर आप निकालने के लगो तो ये बहुत इजीली निकल आते हैं। सिंगल सिंगल जो पेटल है इसका ये इजीली जो है रिमूव हो जाता है, सभी अलग हो जाते हैं। एक एक पेटल को हम अलग अलग कर सकते हैं इस तरह से। तो that means they are free, अपने आप ही गिर रहे हैं, ठीक है। So they are free petals, all are free, एक दूसरे के साथ जुड़े नहीं हैं। We call them polypetalous condition. Polypetalous condition में हमेशा ही जो पेटल्स हैं वो फ्री रहेंगे, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए नहीं हैं, अलग-अलग इसको हम कर सकते हैं। So these are called as polypetalous condition में पेटल्स हैं, बहुत सारे हैं, मैनी, और फ्री हैं, सभी अलग-अलग हो सकते हैं, फ्री हैं। So they are called as polypetalous type of petals.
दूसरी तरफ अगर हम बात करें पिटूनिया की, इसको कहीं से भी हम अलग नहीं कर सकते, एक को खींचेंगे दूसरा भी चला आ रहा है, दूसरा भी चला आ रहा है। सो, इस टाइप को जिसमें बेल शेप, फनल शेप का ये पूरा नज़र आ रहा है, we called as a gamopetalous. सारे पेटल्स एक दूसरे के साथ फ्यूज्ड है, ये दोनों पेटल्स आपस में फ्यूज्ड हैं। So we called them gamopetalous condition. जब एक दूसरे के साथ जुड़कर ये फनल की तरह बिल्कुल नज़र आ रहा है, फनल की तरह नज़र आ रहे हैं, तो इसको हम कह रहे हैं गैमोपेटलस। जब आपस में फ्यूज्ड हैं पेटल्स या corolla, when they are fused they are called as gamopetalous. और इसमें हम काउंट कर सकते हैं one petal, two, three, four and five. यहाँ पर फाइव पेटल्स हैं, यहाँ पे न्यूमरस बहुत सारे हैं, यहाँ पे only five, indefinite corolla and five corolla. ठीक है, जो कोरोला का नंबर है they are five in petunia but many in case of rose. तो हम बात कर रहे थे Essential और Non Essential parts की, तो ये Non Essential parts में हमारे पास सेपल्स हैं और पेटल्स हैं। अगर हम बात करें Essential parts की, तो Essential parts में हमारे पास अगर हम इसको धीरे से अलग कर दें इस टाइप से, क्योंकि ये अलग हो नहीं सकते हैं, ठीक है, तो ये मैंने अलग कर दिया है। तो अब ये आप क्लियरली देख सकते हो, इसमें नज़र आ रहे हैं Essential parts, जिसमें ये है हमारे पास स्टेमन्स जो बहुत क्लियर नज़र आ रहे हैं। सो ये सोलेनेसी का मेंबर है जिसमें हमारे पास ये स्टेमन्स नज़र आ रहे हैं। तो इसमें आपको देख कर नज़र आ सकता है तीन जो, दो जो है बड़े हैं और जो एक मीडियम है और दो जो है स्मॉल है। पाँच नंबर है स्टेमन्स का। सो काउंट कर सकते हैं one two three four and five, और सभी के सभी का जो लेंथ है स्टेमन्स की वो डिफर कर रही है, only five in number. So they are essential parts में गिना जाएगा। रिप्रोडक्टिव पार्ट है, male reproductive part is stamens. दूसरा है female part, that is essential organ, stigma, style और नीचे है ओवरी। सो ये जो पोर्शन हम देख रहे हैं, so that is called as ovary. तो इसके सेपल्स भी देखो, बहुत इजी हम देख सकते हैं, आपस में सारे फ्यूज्ड हैं। सो गैमोसेपलस कंडीशन में नज़र आ रहे हैं सारे के सारे, ये फ्री नहीं हो सकते, सभी एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं इस टाइप से। देखो बहुत क्लियर ये रिंग की फॉर्म में है, फ्यूज्ड है आपस में स्लाइटली नीचे से बेस से। सो गैमोसेपलस कंडीशन जो कि हमें क्लियर नज़र आ रही है इस टाइप से। और ये है हमारे पास नीचे है ovary portion, ovary portion, style and stigma, upper में stigma portion. So these are the essential organs. ये गाइनीशियम है पिटूनिया का और ये स्टेमन्स है, that is a male androecium portion, and these are the essential parts. Clear? इसी तरह अगर और ये पांच हैं काउंट कर सकते हैं। स्टेमन्स इसमें न्यूमरस हैं, so we called as numerous stamens. Polyandrous condition है, बहुत सारे फ्री मैनी इनडेफिनेट नंबर में स्टेमन्स हैं। तो अगर हम धीरे से इसको अलग कर दें इस टाइप से, तो हम ये देख सकते हैं ये कंडीशन नज़र आ रही है। So there are numerous type of stamens, we have numerous type of stamens. तो ये बहुत सारे स्टेमन्स हैं जो इसमें आपको नज़र आ रहे हैं। एंड अ सिंगल बीच में ओवरी है, नीचे फ्यूज्ड होकर सिंगल ओवरी इसमें नज़र आ रही है रोज़ के केस में। There is a single ovary and numerous stamens. Clear? So main है आपको Essential Non Essential organs के बारे में बताना और दोनों कंडीशंस फ्री पेटल्स की और gamopetalous condition in petunia and polypetalous condition in rose. Clear? Sepals में ये हमारे पास गैमोसेपलस कंडीशन है जिसमें ऑल आर फ्यूज्ड, सभी के सभी फ्यूज्ड हैं, फ्यूज्ड फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। सो, अगले में वीडियो में आपको मैं इसके स्टेमन्स और कार्पल्स के और भी डिफरेंट टाइप्स के बताऊंगी। तो फिलहाल के लिए आपने ये जो स्टडी है इनको अच्छी तरह से स्टडी कर सकते हैं।